हाई, आम आंजली, और यो वाचिन चानल, आंजली, मैं बढ़ी होकां वीजे बनूँगी, you know, just like नीलं, hey, कट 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 कुछ कुछ होता है फिल्म में आंजली खन्ना का किरदार निभाने वाली अभी नेतरी अब दिखती है इतनी हॉट 1998 में आई शाहरुखान की फिल्म कुछ कुछ होता है तो आपने जरूर देखी होगी जिसमें शाहरुखान, काजोल, रानी मुखरजी और सल्मान खान देखने को मिले थे इन सब के अलावा फिल्म में एक एहम रोल था जो काफी आकर्शित था और वो एक छोटी बच्ची का था जिसमें छोटी बच्ची शाहरुखान और रानी मुखरजी की बेटी यानि अंजली खन्ना का किरदार निभाती है और फिल्म में उन्होंने काफी बहतरीन किरदार निभाय था और लोग उस लड़की की आक्टिंग को देखकर काफी हैरान भी हुए थे क्योंकि आक्टिंग ही कुछ ऐसी थी इस चोटी बच्ची का किरदार निभाने वाली इस लड़की का रियोर लेम है सना साइड जो कुछ-कुछ होता है के अलावा बादल हर दिल जो प नहां है और कितनी बड़ी हो गई है बता दे कि आपने इस लड़की को जरूर देखा होगा लेकिन बढ़ती उम्र के साथ और बदलते चहरे की वजह से आप उसे पहचान नहीं पाए जैसा कि आप जान चुके हो कि इस लड़की का नाम सना साइड है और अब वो 32 साल की हो गई है जो इन दिनों काफी खुबसूरत और होट दिखती है अब तक तो बात थी उनकी छोटी उम्र की फिल्मों के बारे में लेकिन अगर हम 2012 में आई स्टूडेंट ऑफ दी यर के बारे में बात करें तो वो फिल्म में तानिया इसरानी का किरदार निभाती हुई नजर आई थी जिसमें वो वरुन्धवन यानि रोहन की लव इंट्रेस्ट के रोल में देखने को मिली थी फिल्मों के अलावा वो फुगली कोट इन दे वैब और वो एक स्ट्रेंचर ग्रूप में भी दिखने वाली है सना सईद ने चाइल्ड आटिस के तौर पर कुछ-कुछ ह होता है फिल्म से डेब्यू किया था जिसके बाद उन्होंने हर दिल जो प्यार करेगा और बादल जैसी फिल्मों में काम किया फिल्मों के अलावा सना बाबुल का आंगन छूटे ना और लो हो गई पूजा इस घर की जैसी कई टेलेविजिन शो में भी काम कर चुकी है तो